Hello everyone, welcome to Maths Vidya. First question है हमारे पास, तीन क्रमागत धनात्मक सम संख्याओं का योगफल इन संख्याओं के औसत से 28 अधिक है, तो इन संख्याओं में से सबसे छोटी संख्या का मान क्या होगा? तो इस क्वेश्चन को हम बाय ऑप्शन करते हैं। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है सिक्स, तो इन संख्याओं में से सबसे छोटी संख्या का मान बताना है, तो फर्स्ट ऑप्शन है सिक्स। तो इन्होंने कहा है कि तीन क्रमागत सम संख्याएं हैं, तो एक संख्या छह हो जाएगी, दूसरी आठ और तीसरी दस। अब इनका सम, इनका जोड़ करते हैं, ये हो जाएगा चौबीस, और इन संख्याओं का एवरेज औसत निकालते हैं तो ये हो जाएगा चौबीस बटा तीन आठ। अब इन्होंने कहा है कि इन तीन क्रमागत धनात्मक सम संख्याओं का योगफल इन संख्याओं के औसत से अट्ठाईस अधिक है, तो ये अट्ठाईस अधिक है, तो आठ और चौबीस का अंतर अट्ठाईस नहीं होता, तो ये ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन देखते हैं। सेकंड ऑप्शन में हमें संख्या दे रखी है बारह, तो नेक्स्ट हो जाएगा चौदह और सोलह। जब इनको ऐड करेंगे ये हो जाएगा हमारे पास फोर्टी टू, और अगर हम इनका एवरेज फाइंड करें तो ये हो जाएगा हमारे पास चौदह, और चौदह और बयालीस का अंतर है जो डिफरेंस है वो अट्ठाईस है। तो इन्होंने कहा है कि इन संख्याओं का सम जोड़ अट्ठाईस अधिक है इनके एवरेज से, तो यहाँ चौदह और बयालीस का जो डिफरेंस है वो अट्ठाईस है, इसलिए ऑप्शन सेकंड हमारा करेक्ट हो जाएगा। आप बाकी के ऑप्शन भी चेक कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the side of a triangle are three centimetre, four centimetre और फाइव सेंटीमीटर। हमें इसका एरिया फाइंड करना है, तो यहाँ पे हम हिरोन फॉर्मूले का यूज करेंगे। वो होता है एस इक्वल टू इन सभी का sum three plus four plus five और डिवाइड बाय टू, ये हो जाएगा हमारे पास ट्वेल्व बाय टू सिक्स। और फॉर्मूला होता है under root S, S minus A, S minus B, S minus C. तो अंडर रूट एस की वैल्यू है हमारे पास सिक्स, सिक्स माइनस ए, ए की वैल्यू है थ्री, बी की वैल्यू है फोर एंड सी की वैल्यू है फाइव। तो सिक्स माइनस थ्री ये हो जाएगा थ्री, सिक्स माइनस फोर ये हो जाएगा टू और सिक्स माइनस फाइव ये हो जाएगा वन, और ये हो जाएगा हमारे पास थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स का रूट होता है सिक्स और ये हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा करेक्ट बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, एक इसी कार्य को चार घंटे में, B प्लस सी उसी कार्य को तीन घंटे में और ए प्लस सी उसी कार्य को दो घंटे में करते हैं तो बी अकेला उस काम को कितने घंटों में करेगा? तो सबसे पहले हम कुल कार्य देख लेते हैं। कुल कार्य के लिए फोर, थ्री और टू का एलसीएम लेना होता है, इनका एलसीएम आ जाएगा बारह, तो कुल कार्य हो जाएगा हमारे पास बारह। अगर ए बारह काम को चार घंटों में करता है तो एक घंटे में वो तीन काम करेगा। इसे डिवाइड करना होता है, बी प्लस सी एक घंटे में चार काम करेंगे और ए प्लस सी एक घंटे में छह काम करेंगे। अब ए प्लस सी एक घंटे में अगर छह काम करते हैं तो ए है जो एक घंटे में तीन काम करता है, तीन plus C equal six, C की वैल्यू आ जाएगी हमारी सिक्स माइनस थ्री थ्री। तो जो सी है एक घंटे में तीन काम करेगा। तो अब हमारे पास बी प्लस सी एक घंटे में चार काम करते हैं तो सी की वैल्यू है थ्री, तो b plus three equal four, b की वैल्यू आ जाएगी four minus three, b is equal one. B एक घंटे में एक काम करेगा तो कुल काम बारह है, तो बारह डिवाइड बाय वन ये हो जाएगा बारह, तो बी उस काम को बारह घंटों में करेगा। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा करेक्ट बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, 50 से 90 के मध्य सभी अभाज्य संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। Sum of all the prime numbers between 50 to 90। हमें 50 और 90 के बीच में जितनी भी अभाज्य संख्याएं आती हैं, प्राइम नंबर्स आते हैं, उनका सम फाइंड करना है। तो अभाज्य संख्याएं हो जाएंगी 53, 59, 61, 67, 71, 73, 79, 83, 89। ये 50 और 90 के बीच में अभाज्य संख्याएं हैं, प्राइम नंबर्स हैं। अब हमें इनका सम फाइंड करना है, इनका सम हो जाएगा 635 और ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर हमारा करेक्ट बनेगा। तो अगर वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।